अनकेडमी लाया है अनकेडमी आल स्टार्स, केमिकल साइंसेज बैच पॉर CSI यार UCnet in English क्योंकि स्टार्ट हो रहा है आपका मार्स 22 से इस बैच को लीट कर रहे हैं कृपा सिंदु करमाकर, जागर की सर्मा और नूरल हुड़ा तो आज ही अनूरल कीजिए, आल स्टार्स, केमिकल साइंसेज बैच पॉर CSI यार UCnet दे लिंक इस गिवन इन देस्क्रिप्शन आप इस वीडियो हेले फेंस, वेल्कम पर चैनल माससा पॉर्टनी अगिन, मैं हूँ आपका दोस्त वीने कुमाँ सिंग, पिछले वीडियो में हमने साइकर्स के बारे में पढ़ा था, उसके जनरल फीजर के बारे में पढ़ा था, सारे इंपोर्टन पॉइंट मैंने आपको उसमें बता दि ठेक, अब यहां पर आप देखेंगे कि विस्टेटिव रिप्रड़क्शन जो होता है, उसमें जिसे एड्वेंटीस बर्ट से भी हो सकता है, बल्बिल्स भी बन सकता है, जो कि मोस्ट कॉमन पूछे जाने वाला कोश्चन है, यह कि बल्बिल्स जो होता है, कि समें बनता है किस जिम्नोस पर हुम में, या सकल्स भी विस्टेव रिप्रड़क्शन पर्ट ले सकते हैं, साइकास के मेली यहर जगा बल्बिल्स लिखा रहता है, और आपको बल्बिल्स याद रखना है प्यार जाते हैं, तो आप हमेश़ से याद रखेगा, यह भी पूछा जाता है क Saikas किस्प्रकार का प्लांट है, साइकस एक Diceus plant है, डाइसीस का प्लांट आप ऐसे याद रखी जिसे आपने पापाया का पेड़ देखा होगा, वहाँ में मेल प्लांट अलग होता है, फिमेल प्लांट अलग होता है, कभी कभी आपसे बोला जाता है कि पपाया का प्लांट मेल हो गया है डाटमिस वहाँ पर आपको फून नहीं मिलेगे कि लोग जो होता है फून के लिए जीदा कसरण्ड रहते है तो अगर आपने प्ला प्लांट लगा दिया तो आपको फल मिलने वाले नहीं है तो ऐसे ही डाइशियस प्लांट का यह एक्जामपल है पपाया ऐसे साइकस भी एक डाइशियस प्लांट होता है उसमें मेल प्लांट अलग होता है और फीमेल प्लांट अलग होता है कभी भी आप साइकस का प्लांट देखिए तो पहचानने के कुशिस कीजिए कैसे पहचानेंगे female reproductive organ आपको अगर वहाँ पे दिख रहा है तो वह female plant है और male reproductive organs वहाँ पे दिख रहे हैं तो वह male plant है तो ऐसे आप पहचान सकते हैं कि Diceus plant है कोई की नहीं ठीक और यह हेट्रोस पूरस होते हैं हेट्रोस पूरी तो आगे यहाँ पे common हो जाती है हम तो से पहले male plant की बात करते हैं साइकस की जो male plant होता है क्योंकि reproduction की बात कर रहे हैं हम तो हम concerned रहेंगे जो reproductive organs से उनके तो male plant पे हम male cone की बात करते हैं अब खास बात यह है कि male plant पे male cone बनता है मतलब जो ऐसे sporophis जहां पर sporangeum रहता है वहां पर cone मतलब जो male के sporophis saon बनाते हैं ठीक है क्योंकि मैं यह चीज़ आपको इसलिए बता रहा हुकि female plant में जो mega sporophis रहते हैं वो ऐसे ही रहते हैं को नहीं बनाते कों का मतलब हो गया कि compact बन गया ठीक है तो इसमें mail का कौन बनता है और यह कौन जो होते हैं plant kingdom में largest होते हैं और यह जो mail कौन बनते हैं यह stem के apex पे बनते हैं मतलब stem जैसे गुरू करता हुआ जा रहा है उसके टॉप पे बन गया ठीक और क्योंकि जब top पे बन गया तो जो stem आगे का होगा वह sympodial हो जाएगा sympodial का मतलब बगल से branch नया निकलेगा उसका access नया हो जाएगा ठीक और यह जो mail कौन होता है इसका एक short stack होता है इस mail कौन है several microsporophyll arranged spiral मतलब वह जो mail कौन रहता है उस पे जो microsporophylls मतलब microsporengia bearing leaves वह spirally arranged होते हैं अब यह microsporengia होते हैं यह ऐसे अकेले नहीं होते लीफ में यह धेल सारा microsporengia group रहते हैं जिनने सोरा ही बोला जाता है और यह यह जो आपका microsporophyll इसके lower surface पर पाया जाते हैं कि यह पूछा गया है यह भी पूछा गया है कि जिससे sympodial है कि नहीं इसलिए मैंने इसको red से किया है ऐसे यह भी पूछा गया है कि microsporophyll के या lower surface पर तो आप क्या बोलेंगे lower surface पर जिसको technical term abaxial होता है और अपर से का technical term क्या होता है adaxial होता है तो यह microsporophyll के lower surface पर पाया जाता है अब देखिए जो development होता है microsporangia का वह यूजपूरेंगे टाइप का होता है यह मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि trade of fight आपने पढ़ा होगा यह common question है कि यूजपूरेंगे type का होता है या लेप्तो पूरेंगे टाइप का होता है तो जिम्नोस पॉम में आया साइकस में आप करेंजिए यूजपूरेंगे टाइप का ही यहां पे आपको प्रेंगे का development देखने को मिलता है अब यह जो होता है microsporophyll पे माइक्रोस्पोरेंगे होंगे lower surface पे डेर सारे जो ग्रूप रहेंगे सोराई में अब एक-एक माइक्रोस्पोरेंगे में माइक्रोस्पोर बनते हैं या जिसे pollen ग्रेंज बोलते हैं इसका शेप जो होता है यह important होता है क्योंकि यह boat फिर बाद में नुक्लियस डिवाइड करता है माइटॉसस से क्योंकि जो माइक्रोस्पोर रहते हैं यह क्या होते हैं है प्लाइड होते हैं प्लांट तो डिप्लाइड है तो हमय्क जब पुरोट होगी लेकिंजब उसिए माइक्रस्प qualify बनेंगे तब Gentlemen मिश्स होगा तो एक से बनेगा दो सेलr और पिर क्या होता है दोसे रहे चैनल फिर एसा होता है कि इसका बाइक माईक्रस्पोर का होता है वह वह से रिलीज हो जाता है अब यहां पे इसका काम को चादम मेल प्लांट कराते हैं तो फीमेल प्लांट में खास बात यह है कि इसमें जो वो होता है को नहीं बनता है मेगा स्पोरो फिल्स का जिस पे आपका व्यूल लगा होगा वो लूज रहता है टिक लूज पाइरल होता है और यहां पे स्टेम का आपक्स जो रहता है वो इन्वाल्ड नहीं होता है मतलब जो प्लांट है फीमेल प्लांट आप देखें के उसके टॉप एक दम अपक्स पर जो ग्रोइंग पॉइंट है वहां पर यह आपका मेगा स्पोरो फिल नहीं बनते हैं तो इससे होता क्या है कि वो जो स्टेम है वो कंटिन्यूशली ग्रो करता जाता है और वो स्टेम मोनो पोडियल ही रहता है सिंपोडियल नहीं हो जाता मेल के रहता है और उसी पर 1-6 पैयर ब्लियूशल लगए होते हैं स्टार्क आ जहते हैं आप ध्यान देखें कि जो लैमिना उस पर नहीं रहते हैं स्टार्ट पर ही लगा होगा एक से छे पेर अलगर इस विसीज में यह भी टैक्सोनॉमिक इंपॉर्डेंट करेक्टर है यह विसका नंबर देखके आप स्पेसीज बचा सकते हैं यह जो लैमिना पर इंसा सबसे ज्यादा कोमन होता है और ऐसे इसंवनीज स्पर में he common रहता है सब में और चो समय सबसे चो 절 सब्सक्राइबं इंवल रहता है। सब्सक्राइबं इक गर रहता तो और एक खास बात पास एक लाइक में लार्जस्ट होता ठीक और ओव्यूल के पास एक large micropile होता है pollen chamber भी उसमें होता है newsless होता है और इसके जो integument है रहता तो यह unit technique है मतलब integument एक ही पाए जाते हैं लेकिन वो भी जो एक integument है वो तीन distinct layer में divisible होता है outer जो रहता है और सबसे अंदर वाला और फ्लेशी होता है और जो बीच का layer होता इंटेग्मेंट का वो stony होता है और खास बात यह है कि ओव्यूल में तीन main vascular strand आये रहते हैं ठीक अब जो ओव्यूल है उसका क्या काम है Megaspore बनाना जिससे Microspore Angia के अंदर Microspore बना वैसे ओव्यूल क्या है ओव्यूल एक Megaspore Angium है और Megaspore Angium का function क्या है Megaspore बनाना टिक Megaspore जैसे आप Tridophyte में देखते थे Microspore germinate करके male gametophyte बनाता था और Megaspore germinate करके female gametophyte बनाता था तो pollen grain क्या है Pollen Grain male gametophyte जो मैं आपको बता चुका हूँ और वह त्री सेल स्टेज में डेश हो गया अब Megaspore रहता है ओव्यूल के अंदर यह क्या बनाएगा male or female gametophyte की बात कर लेते हैं Microspore जो आपका तीन सेल स्टेज में शेड हुआ यह इसका further development कब होगा जब pollination हो जाएगा Microspore release होगा जाके pollen chamber में जाएगा यह फिर वहाँ पर जो जनरेटिव सेल है थ्री सेल स्टेज में आपको क्या बताया था एक प्रोदेलियसल रहता है एक ट्यूसल रहता है एक जनरेटिव सेल रहता है ठीक है तो यहाँ पर जो आपका यह बनाएगा इंटियरेवर होते हैं यह भी लाजने होते हैं plant kingdom में तो बहुत सारे यहां पर चीज़ें हैं जो largest in plant kingdom है और साइकर से related है अब mega spore की बात कर लेते हैं जो हम ने पढ़ा अभी जो ठीक है इसमें फिमेल plant में last में byla mega spore तो कि उvvule के अंदर बना अब जो mega spore रहता है वह female prothelis बनाता है जिसको indo sperm बोलते हैं, indo sperm इसमें haploid होता है कि यो fertilizer से पहले बनता है, वह इंजियु sperm में आपने देखा था, कि जो indo sperm था, वो fertilizer के बाद बनता है, था triple fusion के बाद इसलिए वो triploid होता था, तो female prothelis बना, इसी female prothelis में mega sport नयर्जा को सरे फीमिल प्रोढलिया बनाते में उसके उसके अधी हुन्हीं के प्रोढलिया होता है उसमें 2-4 निकसिल होते हैं वेंटर पिचिति क्यंडवी होते हैं इसे उसके पाइध देखियं इनके स्पार्म अर्जस संहें रिस्ट प्लांट इंड़ र्फिंग सुने तिक इतनी सारे चीज़े हैं इनमें लार्ज सिंफ प्लान किंग्डम अब एक खास बात और है कि ने कैनल सेल जो होता है जिम्नों में अपसेंट होता है तो साइकस में भी अपसेंट होगा यह आप ध्यान रखेगा फडिलाइशन करा देते हैं जब फीमेल और मेल रिप्रोड क्या इनमें एंथरोजाइट बन गया इसमें एक बन गया आर्चिगोनिया के अंदर जैसे कि आप टेड़ोफाइट में पढ़ते आ रहे हैं अब एंथरोजाइट जो होगा एक से मीट करेगा फडिलाइशन होगा जाइगोड बनेगा यूजली जो होता है क्योंकि आर्चि इंब्रियोनी होता है सारे के सारे इंब्रियोबनाने लगते हैं एक यूद केसे को सिमपल पॉरी इंब्रियोनी जहते हैं जब एक से ज्याद्र जाइगोड जो होता है जो करेगा तीनgging 149 होगा जोकी आ हाउस्चोर्यल रिजन है जो कि absorbed करता हैं होता है जो कि इंडोस्पर्म में डीप पुश करता है जिसका क्या फंक्षन है और एक बेसल इंब्रियोनल वो होता है रिजन होता है जो कि क्या बनाता आगे चल कि कोई और यह पूछा तौल कि इस्पेंसर बन गया इंब्रियोनल विंड खाने बनाते हैं कोई आप से पूछे साइकस कितने कोज़ know यह लेकिन नहीं है यह लेकिन यह होते हैं यह जो होता है पूरा का पूरा ओव्यूल जो है सीड में अजाते हैं सिंदे वन संदे हो इनका कोट रिबनता है जब बनाते सीड करें तो इनका जो पर चॉछिज़ थाrail अंदर की रहता इसी को कि कैम बोलते हैं का यत नियिंव का जब गर्म करता है तो इसका को प्र सूंडल first two leaves रहते हैं वो उपर आजाता है तो इसको एपीगियल जर्मिनेशन बोलते हैं तो ऐसा ही साइकस जो है एक हाइपोगियल है इसमें जो इसके कॉडिलिणनस लीव होते है यह नीचे रहते है जमीन के और फिर वो सीड जो है एक नए साइकस के प्लांट में ग्रो कर जाता है ऐसा ही फिर आप उसे जर्नल करेटर पर आजिए जो आप साइकस का प्लांट जब बढ़ा होगा तो आपको कैसा देखने को मिलेगा ऐसा ही अनब्रांच्ट और परसिस्टेंट बोड़ी लीव बेसिस रहेगा पिन निटली कंपाउंड लीव रहेंगी फिर उस पे मेल और म आपको पढ़ना है तो यहां पर साइकस खतम होगे नेक्स पार्ट में मैं पाइनस की बात करूंगा देखते रहें मासर साब बॉटनी थैंक यू फो वाचिन इस वीडियो अगर आप रिपेर कर रहे हैं बनारस एंजर रुवर्स्टी के MSC बॉटनी इस एक्जाम के लिए सब्सक्राइब को बहुत होगा इस वीडियो के डिस्क्शिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा आप वहां से पर्चेस कर सकते हैं और साथ अगर आप बहुत सारे यह बुक आपके लिए बहुत अच्छा है इसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिक्शन में मिल जाएगा दोनों बुक आप पर्चेस कर सकते हैं